England versus South Africa World Cup का बीसवां मैच और ये मैच खेला जाएगा मुंबई के स्टेडियम में। यहां पर मेरा आज का क्वेश्चन है गिव अवे के लिए कि यहां पर England vs South Africa कौन सी टीम यहां पर विन करेगी, comment करके बताओ। और गिव अवे विनर बनने के लिए आपको वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना है। साथ में आप सभी के लिए लाया हुआ एक ऐसा स्पेशल कॉन्टेस्ट जिसके अंदर आप ज्वाइन करोगे और हंड्रेड परसेंट आप जीतोगे। किस तरीके से ये मैं वीडियो में आगे बताने वाला हूं, तो वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा मैंने बताया कि England vs South Africa का ये बीसवां मैच है वर्ल्ड कप का, तो सबसे पहले हम दोनों टीमों के हेड टू हेड की यहाँ पर बात कर लेते हैं। और इस वीडियो के अंदर एक काम करते हैं, ग्रैंड लीग की टीम बनाते हैं, क्योंकि देखो यहाँ पर क्या होगा कि हर कोई ये सोचेगा कि यार दोनों ही टीमें लगभग बराबर है। पहले एक बार हेड टू हेड देखते हैं, उसके बाद एक्सप्लेन करता हूं, उसे क्या थोड़ा अच्छे से समझ में आएगा। अब देखो तिरसठ मैच इन्होंने आमने सामने खेले हैं कि तिरसठ मैच इन दोनों टीमों के हुए, जिसमें से यहाँ पर तीस मैच विन किए हैं इंग्लैंड की टीम ने और यहाँ पर तैंतीस मैच विन किए हैं यहाँ पर साउथ अफ्रीका की टीम ने। ठीक है, तो नोटिस करना कि तीस यहाँ पर इंग्लैंड ने विन किए हैं और तैंतीस यहाँ पर साउथ अफ्रीका ने विन किया। चलो दोनों टीमों के रिसेंट फॉर्म भी देख लेते हैं। यहाँ पर हम देख पा रहे हैं लास्ट मैच इंग्लैंड ने लॉस हुआ था, इससे पहला इन्होंने जीता था, इससे पहला वो हारी थी। लास्ट के तीन मैच पे नोटिस कर रहे हैं। ठीक है, साउथ अफ्रीका का लास्ट मैच हार गए थे, इससे पहले के दोनों मैच इन्होंने विन किए थे। ठीक है, तो यहाँ पर ये चीज देख के हमें समझ में आ रही है कि ऐसा कुछ भी नहीं है कि यार इस टीम को एज एडवांटेज या फिर इस टीम को एक्स्ट्रा बेनिफिट है या फिर कुछ इस तरीके के यहाँ पर सीनरियो हो रहा है कि यार ये टीम हमें सेलेक्ट करनी चाहिए या फिर इसको स्किप करनी चाहिए। सिंपल सा रूल है कि दोनों टीमें हमें लगभग सेम ही दिख रही है और अभी के रिसेंट फॉर्म के हिसाब से भी लग रहा है कि ठीक है यार दोनों ठीक ठाक टीमें हैं। अब इस सिचुएशन में क्या होता है, हर कोई ये कहता है कि यहाँ पर स्मॉल लीग खेलनी चाहिए, ग्रैंड लीग नहीं खेलनी चाहिए, यानी कि हर कोई यहाँ पर ग्रैंड लीग अवॉइड करेगा। क्यों? क्योंकि देखो कॉम्पिटिशन बहुत ज्यादा हो जाएगा, लगभग सभी टीमों के सारे प्लेयर लोग, लोग सेम सेलेक्ट करेंगे। लोगों को पता है इंग्लैंड में से कौन सा सेलेक्ट करना है, लोगों को यह भी पता है साउथ अफ्रीका में से कौन सा सेलेक्ट करना है। इस केस के अंदर तो ग्रैंड लीग बनाना मुश्किल है ना? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर ग्रैंड लीग का आपको एज एडवांटेज मिलता है कि एक से दो प्लेयर के ऊपर ही आपको रिस्क लेना है, क्योंकि यार अभी जो आपको ग्यारह प्लेयर सेलेक्ट करने हैं उसमें से आठ से नौ प्लेयर तो आप आराम से डिसाइड कर सकते हो ना कि कौन से होंगे, या फिर सात तो आप सोच ही सकते हो ना इस मैच के लिए कि कौन से, क्योंकि दोनों टीमें खेल चुकी है काफी मैचेस। अब आपको आराम से आइडिया लग जाएगा भाई हमें इसको सेलेक्ट करना है या फिर नहीं करना है। ठीक है, तो यहां पर क्या होगा कि सात प्लेयर अगर आपको पता चल गए तो बच्चे हुए जो चार से पांच प्लेयर है, यानी कि सात से आठ हो गए, तो चार से पांच प्लेयर पे तो टीम बनानी है, यानी कि जो पहले एक टीम बनाते हैं उसकी जगह पांच से छह टीमें बनाएंगे, तो ऑटोमेटिकली तो ग्रैंड लीग जीतने के चांस तो भाई वो बढ़ गए ना यहाँ पर। आप इस लॉजिक को ध्यान से समझोगे तो आपको समझ में आएगा। तो चलो टीम बनाते हैं। तो टीम बनाने से पहले एक बार डिस्कस कर लेते हैं दोनों टीमों के प्लेइंग इलेवन। इसके बाद दोनों टीमों के प्लेइंग इलेवन को मैं एक्सप्लेन भी करूंगा, एक्सप्लेन करने के बाद मैं आपको चीजें बताऊंगा। ठीक है, चलो आ जाओ यहाँ पर आगे बढ़ते हैं और चीजों को बेहतरीन तरीके से समझते हैं। सबसे पहले यहां पर हम बात करेंगे इंग्लैंड टीम के प्लेइंग इलेवन की कि इंग्लैंड टीम से प्लेइंग इलेवन कौन से रहने वाले हैं। तो वो यहाँ पर है डेविड, इसके बाद Bairstow, Joe Root, Ben Stokes, Jos Buttler, Livingstone, Sam Curran, Charis, Adil, Mark और टोपले, ठीक है। तो यहाँ पर ये 11 प्लेयर है प्लेइंग 11 इंग्लैंड टीम से। अब ये 11 प्लेयर तो हो गया, लेकिन सबसे बड़ी बात यह आती है कि किस प्लेयर को सेलेक्ट करना और किस प्लेयर को अवॉइड करना है, क्योंकि टीम बना रहे हैं, ठीक है। ध्यान से समझो, डेविड मलार, डेविड मलार को आप शामिल करोगे स्किप करोगे, इस मैच के लिए डेविड मलार बेहतरीन ऑप्शन है क्योंकि पिच बैटिंग फ्रेंडली रहने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर हम डेविड मलार को सेलेक्ट करेंगे अपनी स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों टीमों के। इसके बाद बात करेंगे जॉनी ब्रेस्टो की। जॉनी ब्रेस्टो को आप इस मैच के अंदर स्किप कर सकते हो क्योंकि रन बनाएगा। देखो रन ये डेफिनेटली बनाएगा, हो सकता है दस पंद्रह रन बना के आउट हो जाए, कुछ भी कैसे हो सकता है, इस प्लेयर को स्किप कर सकते हो। एज अ ग्रैंड लीग के अंदर मतलब ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो तब इसको सेलेक्ट कर सकते हो, बाकी स्मॉल लीग के लिए पर्सनल रिकमेंडेशन नहीं है। स्मॉल लीग की टीम के अंदर आप नहीं शामिल करोगे, ग्रैंड लीग टीम का हमारा पहला प्लेयर हो गया, ठीक है। और हाई रिस्क की टीम बना रहे हो तब इसको यहाँ पर ब्रेस्टो को आप सेलेक्ट करना है, और डेफिनेटली पांच टीमें बना रहे हैं जिसमें एक रिस्की टीम होगी तो उसके अंदर ब्रेस्टो हमारा सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। जॉय रूट की बात करें तो जॉय रूट को हम अपनी टीम के अंदर शामिल करेंगे, एज ए प्लेयर हमारी टीम के अंदर रहेगा। इसके बाद बेन स्टोक की बात करें तो बेन स्टोक को यहाँ पर जो भी इसकी अपडेट होगी वगैरह मैं आपको बता दूंगा, लेकिन फिलहाल के तौर पर अभी आप चाहो तो अपनी टीम के अंदर शामिल कर सकते हो, ठीक है। इसके साथ में जोस बटलर की बात करें तो जोस बटलर थोड़ा सा कंफ्यूजिंग रह सकता है, क्योंकि अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो, ये मैं पहली टीम बना रहा हूँ, अगर मेरी दूसरी टीम होगी तो उसकी जगह पर मैं ओपनर के बैट्समैन नहीं रखूंगा, तो यहाँ पर क्या करूंगा मैं एज ए जोस बटलर पे वेटेज दे सकता हूँ, ठीक है। इसके बाद लिविंगस्टोन की बात करें तो लिविंगस्टोन को शामिल कर देना, अगर एक से एक विकेट भी ले लेता है और साथ में अच्छे रन भी बना देता है, थोड़े से रन भी बना देता है, तो एक अच्छा ऑप्शन ही हमारे लिए रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम तीन प्लेयर को सेलेक्ट कर चुके हैं अभी तक। देन यहाँ पर बात करें सैम करन की, तो सैम करन को आप स्किप कर सकते हो, लेकिन तीन टीमें बनाओगे, टीम वन जो भी एक्सप्लेन कर रहे हैं, टू जिसमें मैंने आपको बताया कि ओपनर के बैट्समैन नहीं लेके हम मिडिल ओवर के बैट्समैन ले लेंगे, और टीम थ्री क्योंकि लगभग आइडिया है कि कौन से प्लेयर रखने कौन से नहीं रखने। टीम थ्री के अंदर आप क्या करोगे, सैम करन को वेटेज दोगे, ठीक है। इसके साथ में वॉक्स की यहाँ पर बात करें तो वॉक्स एक से रिस्की प्लेयर है, जो आप टीम पांच बनाओगे रिस्की टीम के लिए तो उसके अंदर इसको वेटेज दे देना। देन यहाँ पर अगले प्लेयर की बात करें आदिल राशिद और साथ में मार्क वुड, ये दोनों के दोनों प्लेयरों पे मैं वेटेज दूंगा और ये दोनों के दोनों प्लेयर मेरी टीम के अंदर होंगे, ठीक है। आखिरी प्लेयर की यहाँ पर बात करें तो टोपले की, देखो टोपले एक बहुत बढ़िया चॉइस रहने वाली है, तो ऐसे बॉलर्स के तौर पर आप काफी प्लेयर को वेटेज देना हो तो ये एक अच्छा ऑप्शन है। यहाँ पर साउथ अफ्रीका से आप थोड़ा ज्यादा वेटेज दे सकते हो और इंग्लैंड की टीम की तुलना में, ठीक है। तो ये वो प्लेयर हो गए जो हमारी टीम के अंदर होंगे। अभी तक यहाँ पर मैंने बताया उसके अकॉर्डिंग मैंने आपको छह से सात प्लेयर बता दिए हैं कि इस टीम से आप किसको वेटेज दे सकते हो और किस केस में, क्योंकि जब हम पांच टीमें अगर बना रहे हैं तो ग्रैंड लीग जीतने के चांसेस यहाँ पर काफी हद तक बढ़ जाते हैं हमारे, ठीक है। तो इस तरीके का कॉम्बिनेशन रखना काम आएगा। देन यहाँ पर वीडियो में आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं जिस ऑफर की, जिसके बारे में वीडियो में शुरू में बात की थी कि आपको 100% विन गारंटी का कॉन्टेस्ट मिलेगा। किस तरीके से, देखो My11Circle पे कॉन्टेस्ट हो रहा है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और comment बॉक्स में पिन कर रखा है, जाके डाउनलोड कर देना, क्योंकि Perfect Win फैमिली के जो भी मेंबर है इस लिंक से डाउनलोड करेंगे उन सभी को वहां पर एक कॉन्टेस्ट दिखेगा जिसके अंदर हंड्रेड विन गारंटी का है, तो उस कॉन्टेस्ट को वहां पर आप ज्वाइन कर देना। साथ में यहाँ पर आपको मिलते हैं हर दिन प्राइस, देखो थार है, एक्सयूवी, ऑडी कार है, एक करोड़ बाइक है, तो ढेर सारे प्राइसेस यहाँ पर मिलते रहते हैं जो पूरे वर्ल्ड कप के अंदर सीजन में आपको मिलते रहेंगे।
साथ में यहाँ पर आपको मिलेगा 20% का एक्स्ट्रा रियल कैश पहले deposit पे। जैसे आप लिंक से डाउनलोड करके आप पहला deposit करोगे तो यहाँ पर हमारा कूपन कोड आप यूज कर देना WIN20, ठीक है। WIN20 जैसे आप यूज करते हो तो यहाँ पर आपको मिलता है 20% एक्स्ट्रा रियल कैश। तो जल्दी से जाओ डाउनलोड कर लो। देन यहाँ पर आप बात करेंगे हमारे प्लेइंग 11 साउथ अफ्रीका टीम के। साउथ अफ्रीका टीम से यहाँ पर नोटिस करो क्वांटम डिकॉक, इसके बाद टेम्बा, इसके बाद रेसिस और Aiden Markram, Klaasen, David Miller, Marco Jansen, फिर कोजी, महाराज, रबाडा और लुंगी डिग्दी, ठीक है। ये 11 प्लेयर होने वाले हैं जैसे साउथ अफ्रीका टीम से। हर प्लेयर को एक्सप्लेन कर लेते हो, देख लेते हैं ग्रैंड लीग की टीम में से कौन सा होगा और स्मॉल लीग की टीम से कौन सा होगा। तो देखो अपना जो डिकॉक है ये एक बहुत बेहतरीन ऑप्शन यहाँ पर रहता है और इस मैच के अंदर इस प्लेयर को मैं एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए भी आपको सजेशन करूंगा, क्योंकि देखो मुंबई की टीम से ही खेलता है और मुंबई के पिच इसको आइडिया है कि किस तरीके की है, ठीक है। तो as a captain vice captain दोनों के लिए एक बढ़िया ऑप्शन है। भले लास्ट मैच के अंदर आपको रन कम दिख रहे बीस, लेकिन इससे पहले देखो बहुत बढ़िया रन बनाया और इस मैच के अंदर भी अच्छे खासे रन बनाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, क्वांटम डिको को सेलेक्ट करना as a captain vice captain के लिए बढ़िया ऑप्शन है। तो अगर आप पांच टीमें बना रहे हो तो दो से तीन टीमों के अंदर इसे as a captain vice captain रख लेना। देन यहाँ पर टेम्बा की बात करें तो यार ये प्लेयर थोड़ा सा रिस्की रहता है, तो एज ए ग्रैंड लीग के अंदर स्किप कर सकते हो। अगर थोड़ा सेफ साइड जाना हो तो यहाँ पर स्मॉल लीग के अंदर वेटेज दे देना। बाकी इस मैच को अपन ग्रैंड लीग के हिसाब से खेल रहे हैं क्योंकि टीम बता रहा हूँ, और हो सकता है मैं ग्रैंड लीग की टीम भी आपको दूं जिसके अंदर आप अपना कॉम्बिनेशन ट्राई कर सको, या एक टीम दे दूंगा और अलग अलग ऑप्शन दे दूंगा ताकि यहाँ पर आप अपनी दो से तीन टीमें बना पाओ, ठीक है। अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं और रेसिस की यहाँ पर बात करें तो रेसी की यहाँ पर बात करें मतलब कि डूसन की, तो यहाँ पर नोटिस करना कि ये जो प्लेयर है जब खेलता बहुत अच्छा खेल सकता है, लेकिन साथ में यहाँ पर विकेट गिरने के चांसेस भी काफी ज्यादा इसके रहेंगे। उस केस के अंदर क्या करना है, इस प्लेयर को ऐसे टॉस के ऊपर छोड़ देंगे। देखो किस तरीके से कि यहां पर आपको मैं अच्छा सा ऑप्शन देता हूं कि ये टीम साउथ अफ्रीका अगर पहले बैटिंग करती है उस केस में ये टीम ये प्लेयर हमारी टीम के अंदर होगा। अगर साउथ अफ्रीका पहले टीम बॉलिंग करती है तो इसको हटा के एज ए बॉलर को हम वेटेज दे देंगे कि साउथ अफ्रीका से किसी बॉलर को ले लेंगे, वो भी कौन है अभी बता दूंगा। बट हाँ ये प्लेयर आप इस तरीके से जज कर सकते हो इसको। देन यहाँ पर मार्करम की बात करें तो एक अच्छा ऑप्शन ही रहता है, लेकिन सीधी सी बात है ना कि अभी वेटेज देना है कि नहीं देना सबसे बड़ा सवाल। तो इसका यहाँ पर सिंपल एक सॉल्यूशन निकालते हैं कि आप comment करके बताओ कि इस प्लेयर पे मैं वेटेज दूं या इसको स्किप करूं। आपके हिसाब से इस मैच के अंदर इसकी क्या हालत होगी, क्या सिचुएशन होगी, comment करके बताना, ठीक है। अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्लासेन की बात करें तो क्लासेन एज आपकी टीम के अंदर होना चाहिए। As a captain vice captain के लिए अच्छा ऑप्शन नहीं है, लेकिन Dream team का ये प्लेयर हो सकता है जिसकी वजह से इस प्लेयर को हम अपनी टीम के अंदर शामिल करेंगे। डेविड मिलर की बात करें तो डेविड मिलर को भी अपनी टीम के अंदर आप शामिल कर सकते हो, एक अच्छा ऑप्शन है। दोनों के दोनों प्लेयर अपनी टीम के अंदर शामिल कर देना। तो यहाँ से हमारे तीसरा तीन प्लेयर हो चुके साउथ अफ्रीका के अभी तक, ठीक है। पहला क्वांटम डिको था और दो ये प्लेयर हो गए। देन यहाँ पर मार्को जेसन की बात करें तो मार्को जेसन को भी आपको अपनी टीम के अंदर शामिल करना है, एक से दो विकेट कर लेता है तो ये एक अच्छा ऑप्शन है।
देन यहाँ पर कोजी की बात करूँ, देखो कोजी का आप एक काम करना, अगर आप आप डेविड मिलर को अगर स्किप कर रहे हो तो उसकी जगह पे आप कोजी पे वेटेज दे देना, कोजी भी एक अच्छा ऑप्शन है। देन यहाँ पर हमारे आखिरी के तीन प्लेयर की बात करें तो महाराज, रबाडा, ये दोनों एक अच्छे ऑप्शन है। अगर साउथ अफ्रीका की टीम यहाँ पर पहले बॉलिंग करती है तो इस टीम से आप तीन बॉलर्स के साथ में आप जा सकते हो। और आखिरी यहाँ पर बात करें तो लुंगी निगदी, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, निगदी और अपने रबाडा, इन दोनों में से एक को वेटेज देना है, या फिर इन तीनों में से आपको सिर्फ दो के साथ में जाना है, तीनों के साथ में मत जाना है, ठीक है। ये इन तीनों का कॉम्बिनेशन रखना है। आप चाहो तो महाराजा के साथ में आप निगदी के साथ में जा सकते हो, या फिर महाराजा के साथ में आप यहाँ पर रबाडा के साथ में जा सकते हो। ऐसे कॉम्बिनेशन में रख लेना, कॉम्बिनेशन से आपको बेनिफिट मिलेगा। लेकिन महाराजा को अपनी टीम के अंदर रखना है, क्योंकि देखो बंदा ने लास्ट मैच में भी अच्छे खासे रन बनाए थे, अगर विकेट ज्यादा गिर गए तो टीम को संभाल लेगा, क्योंकि टी ट्वेंटी फॉर्मेट नहीं ओडीआई फॉर्मेट है, यानी कि पचास ओवर है, बहुत सारे चांसेस यहाँ पर मिलेंगे। देन यहाँ पर अब बात करते हैं हमारी टीम की, ठीक है। लेकिन उससे पहले अभी तक अगर आपने My11Circle ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जल्दी से डाउनलोड कर दो, और कमेंट बॉक्स में मैंने पिन भी कर रखा है, ठीक है। अब यहाँ पर हमारी टीम को समझे कि यहाँ पर टीम किस तरीके से हमने बनाई है, तो नोटिस करना कि यहाँ पर मैंने विकेट कीपर के तौर पे बटलर, ब्रेस्टो और डीकॉक को सिलेक्ट कर रखा है। और डीकॉक को मैंने एज ए कैप्टन और कैप्टन के तौर पे भी वेटेज दे रखा है, जो मैं बता चुका हूं आगे कि भाई एज ए कैप्टन के तौर पे अच्छा ऑप्शन ही हमारे पास रहेगा। देन यहां पर आपको एक चीज बता देता हूं कि देखो यहां पर आपको तीन विकेट कीपर दिख रहे हैं, ठीक है। कितने? तीन विकेट कीपर। अब यहां पर आपको तीन विकेट कीपर के साथ में नहीं जाना है, इस ग्रैंड लीग अगर आप टीम बना रहे हो तो सिर्फ दो विकेट कीपर के साथ में ही जाना है, ठीक है। अब यहां पर पूछोगे तो फिर मैंने ऐसा चेंजेस क्यों किए, सिंपल सा रीजन है, मैं आपको बताता हूं आपको क्या करना है कि फॉर एग्जाम्पल अगर यहां पर इंग्लैंड की टीम पहले बॉलिंग कर रही है तो उस केस के अंदर क्या करोगे कि इन दोनों में से बटलर या ब्रेस्टो में से एक प्लेयर को आप हटाओगे और एक प्लेयर को यहां पर एज ए बॉलर वेटेज दोगे साउथ अफ्रीका की टीम से, ठीक है, जो कि मैंने अभी आपको ऑप्शन बताया। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। मेरी फाइनल टीम मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, लेकिन अभी की जो मेरी फाइनल टीम है जो आपको अपने ऐप में जाके बना देनी है तो वो ये वाली टीम रहेगी। अगर बैट्समैन की बात करें तो जॉय रूट है, साथ में मलन है और साथ में आरवेन है, ठीक है। ऑलराउंडर से मार्कम है और जेसन है, और बॉलर से टोपले है, वुड है और रबाडा है, ठीक है। तो इन प्लेयर को मैंने एज ए वेटेज दे रखा है, काफी अच्छे यहाँ पर ऑप्शन बनते हैं। बाकी आपका सजेशन बता दो as a captain vice captain के लिए बढ़िया कौन सा रहेगा। बाकी यहाँ पर मैंने जॉय रूट को एज ए वाइस कैप्टन और जैसे मैंने बताया क्विंटन डी कॉक को मैंने एज ए कैप्टन के तौर पर सिलेक्ट कर रखा है। अब यहाँ पर वीडियो के आखिर में मैं बस यही कहना चाहूंगा, इस खेल में आदत लगना या आर्थिक जोखिम संभव है तो जिम्मेदारी से खेलें।